किसान भाइयों, ये है चने की खेती। चना बोया हुआ है। ये देखिए आप, पहले हर किसान चना बोया करता था, लेकिन हमारे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में तो चना बोना ही छोड़ दिया, क्योंकि जहाँ पानी की कमी थी वहाँ बोया, बोना पड़ता था, ये बोया जाता था। अब पानी की रेज हो गई, इस घर घर ट्यूबवेल समरसेबल लग गए। अगर बो भी लिया तो पड़ोस के खेत के डोले से कोड़ा खुल के पानी आ जाता है, वो सारा ख़राब हो जाए, लांगा बढ़ जाए इसका। दूसरा ये जंगली पशु ज़्यादा हो गए, छोड़ते नहीं। अब यहाँ तो बाउंड्री है चारों तरफ दीवार की, रुके हुए हैं। फिर भी मेरा किसान भाइयों से निवेदन है कि चना ज़रूर बोएँ, क्योंकि मोल की चीज़ लेकर नहीं खाई जाती। पहले लोग मिस्सी रोटी खाया करते थे, ना कब्ज होता था, ना गैस बनती थी, ना एसिडिटी, ना हार्ट हार्ट अटैक होते थे। ये जो हार्ट अटैक हो रहा है, इसका भी मेन कारण है हमारी पाचन क्रिया का गड़बड़ाना। जैसे हम मैदा की रोटी खाएँगे, मैदा की पूरी, छोले भटूरे जो भी हैं बाजारी चीज़, तो इनमें क्या है, ये मैदा हमारी आंतों में जम जाती है और जो है हमारा पेट गड़बड़ा जाता है, पाचन क्रिया ख़राब। इसके बाद में लगा लीजिए धीरे धीरे बढ़ता बढ़ता रोग हमारे दिल पर आ जाता है और जिसके कारण इंसान की मौत निकट आ जाती है। ये मैं मजाक नहीं कर रहा। फिर बाद में थोपते हैं भगवान पे, हे भगवान जैसा तैने लिख दिया वैसे ही हो गया, इसके बेचारे इत, बेचारे के इतने ही सांस थे, फिर ये कहना पड़ता है। लेकिन नहीं, मैं नहीं मानता। कर्म भी ज़रूरी है। अगर हम खान पान अपना बदलेंगे तो ये नौबत नहीं आएगी। आपने देखा हो मज़दूर आदमी बेचारा इतना शारीरिक मेहनत करता है, ना उसे मैदा की मोटी छोटी रोटी मिलती है, चक्की पे आटा पिसवाएगा गाँव में तो वो भी मोटा दरदरा। तो बहुत कारण हैं, लेकिन मैं देखो ज़्यादा नहीं कह सकता, आप मुझसे ज़्यादा समझदार हैं, लेकिन मेरा ये कहना है कि चना बोएँ अगर किसान हैं आप, छोटी मोटी क्यारियाँ भी आपके पास हैं, उसमें भी चना बो सकते हैं और उसकी मिस्सी रोटी, मिस्सी, मिस्सा आटा गेहूँ में मिलवा के चना पिसवाएँ और तब खा के देखें, आपको चार दिन बाद पता लगेगा पेट कैसा साफ़ होता है और कितना मज़ा आता है, चेहरे पे ऑटोमेटिक खुशी की लहर दौड़ जाती है। तो दोस्तों मेरी बात अच्छी लगी हो तो लाइक करना, औरों को भी शेयर करना। नमस्कार।